नमस्कार साथियो आप सभी का हार्दिक स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल कुंडलवाल इस्टडी में हम इस वीडियो में आज यानि 26 सितंबर 2022 को RRB Group D की 1st shift में पूछे गए GK, GS और Current Affair के क्यूशन्स को सोल करने वाले हैं तो चलिए देखते हैं कि आज कौन कौन से क्यूशन्स पूछे गए हैं 1st क्यूशन है यांतरिक उर्जा को विद्यूत उर्जा में कौन बदलता है तो यांत्रिक उर्जा को विद्यूत उर्जा में बदलता है विद्यूत डाइनमो या फिर जिसको बोलते हैं अपन विद्यूत जनरेटर और आपसे पूछ लिया जाए कि विद्यूत उर्जा को यांत्रिक उर्जा में कौन बदलता है तो उस समय अपना उत्तर हो जाएगा विद्यूत मोटर बदलता है, अगला सवाल है, ICC महिला वर्ड कप में सबसे ज़्यादा विकेट किस खिलाडी ने लिये हैं, तो ये लिये हैं भारत की जूलन गोस्वामी ने, और इन्होंने हाली में किर्केट से सन्यास की भी गोशना कर दी है, अगला सवाल है, पहली सास्त सास्त्री बासाओं का दर्जा दिया गया है, तो वो कौन-कौन सी है, पहली है संसकर्थ, जिसको 2005 में सास्त्री बासा का दर्जा का दर्जा दिया गया है, फिर आती है मलियालम, जिसको सास्त्री बासा का दर्जा मिला है, 2013 में, और सबसे लास्ट में आती है ओडिसा बासा, जिसको सास्त्री बासा का दर्जा दिया गया है 2014 में अगला सवाल है अंतराश्त्री महिला दिवस 2022 की थीम क्या थी तो इसकी थीम थी जेंडर इक्वेलेटी टूडे फोरे सस्टेनेबल टुमारो यानि एक इस्ताइकल के लिए आज लेंगिक समान था अगला सवाल है फ्लेमिंग के बाय हाथ के नियम से चुमा के शेत्र बल और धारा के बीच परस पर कितना कौन बनता है तो फ्लेमिंग के बाय हाथ के नियम में चुमा के शेत्र बल और धारा के बीच में परस पर कौन बनता है 90 डिगरी का अगला सवाल है EOS 4 उपगरे को launch कब किया गया यानि Earth Orbit Satellite 4 है इसको कब launch किया गया तो इसको launch किया गया है 14 फरवरी 2022 को और आप से पूछ ले कि पर्थवी की कक्सा से कितनी किलोमेटर की उचाई पर इसको इस्तापित किया गया है तो इसको इस्तापित किया गया है 500 किलोमेटर की उचाई पर 530 किलोमेटर की उचाई पर अगला सवाल है भारत का शेत्रफल के आधार पर कौन सा इस्तान है तो भारत का शेत्रफल के आधार पर इस्तान है साथवा और आप से पूछ ले कि भारत का शेत्रफल कितना है तो भारत का कुल शेत्रफल है 32,87,263 वरक किलोमेटर अगला सवाल है सलफर से सलफेट का बनना कौन सी अभिक्रिया का उधारण है तो ये उधारण है ओक्षीकरण अभिक्रिया का अगला सवाल है धर्म निर्पेक्स्ता सब किस सविधान संसोधन द्वारा जोड़ा गया है तो ये जोड़ा गया है 32,87,263 द्वारा अब देख लेते हैं कि इस सविधान संसोधन द्वारा और क्या-क्या जोड़ा गया है तो इसमें धरम निर्पेक्स्ता या पंत निर्पेक्स्ता के अलावा समाजवाद और अकणता तीन सब जोड़े गए हैं बारत की सविधान की प्रस्तावना में और इसी सविधान संसोधन द्वारा स्वन सिंग समिती की सिफारिस पर दस मूल करतवे भी जोड़े गए हैं इसलिए इसे लगू सविधान भी कहा जाता है अगला सवाल है डोबर्नियर के ट्रिक्डियम में केल्सियम और बेरियम के बीच में कौन सा तत्वे आएगा तो केल्सियम और बेरियम के बीच में आएगा इस्ट्रोंसियम जिसका प्रतिक होता है एसार अगला सवाल है केल्सियम सलफेट हेमि हाइडरेट किसे कहते हैं तो केल्सियम सलफेट हेमि हाइडरेट को बोलते हैं पन प्लास्टर ओ पेरिश जिसका फोर्मूला होता है CASO4.HARP S2O और यह बनता कैसे है तो यह बनता है gypsum को 333 degree Kelvin पर गरम करने पर अगला सवाल है उस्मा की हानी किसके समानुपाती होती है तो अपन जानते हैं जो H होता है उसका formula होता है I square R T तो यह किस-किस के समानुपाती हो जाएगा तो यह समानुपाती है परतिरोद और समय के और बात करें करंट के यानि धारा के तो धारा के वर्ग के समानुपाती होता है अगला सवाल है भारत के पर्थम स्रम मंत्री कौन थे? तो भारत के पर्थम स्रम मंत्री थे जगजिवन राम अगला सवाल है CNG वय बायो गेस में मुख्य गटक क्या होता है? तो इसका मुख्य गटक होता है methane या methane गेस इसका formula होता है CH4 और आपसे पूछ ले कि LPG गेस यानि liquid petroleum गेस में मुख्य गटक क्या होता है? तो उस समय अपना आंशर हो जाएगा propane और butane अगला सवाल है भारत की राजदानी दिल्ली दर्बार में इस्तानांतरित करने की गोषणा कब हुई थी? तो ये हुई थी 12 दिसंबर 911 को किसके सासनकाल में? तो ये हुई थी जोर्ज पंचम के सासनकाल में अगला सवाल है राश्ट्रिय वायू खेल निती को कब लॉंच किया गया है तो ये लॉंच किया गया है 2022 में और किस मंत्राले द्वारा लॉंच किया गया है तो उसमें अपना उत्तर हो जाएगा नागरिक उडियन मंत्राले द्वारा चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो इसको like करें अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा share करें और इस चैनल को subscribe कर bell icon को press जरूर कर ले ताकि आगे आने वाले वीडियो इसके notification आपको सबसे पहले प्राप्त हो सके हैं और यदि आपको इस वीडियो की पीडियाप चाहिए तो आप हमारे telegram channel कुंडलवाल study को भी join कर सकते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में एक और analysis के साथ तब तक के लिए thank you धन्यवाद जै हिंद जै भारत